नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मंतोष और आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है हमारी इस नई वीडियो में। आज की जो वीडियो है काफी यूजफुल और हेल्पफुल वीडियो है। ये उन लोगों के लिए है जो एकदम हाउस वायरिंग का काम सीख गए हैं मगर काफी सारी चीजों में प्रॉब्लम्स आती हैं। तो क्या है वो प्रॉब्लम्स, इसके बारे में मेरे पास काफी सारे कमेंट आ रहे थे कि सर हम हाउस वायरिंग तो कर लेते हैं थोड़ी बहुत, मगर साइट पे जाते हैं हमको सामान लिखने में बहुत प्रॉब्लम्स आती है कि किस तरीके से सामान लिखा जाता है, क्या-क्या सामान होता है। तो आज मैं इस वीडियो की मदद से आपको अपना एक्सपीरियंस शेयर करूंगा जिससे आपको बहुत कुछ सीखने और समझने को मिलेगा। तो सबसे पहले आप जानिए, हाउस वायरिंग जो होती है तीन हिस्सों में होती है। पहले छत पाइपिंग, फिर दीवार कटिंग और उसके बाद होती है वायरिंग। तो सबसे पहला जो पार्ट होता है वो होता है छत पाइपिंग का। तो छत पाइपिंग का जो सबसे पहले सामान लिखाया जाता है, तो किस तरीके से लिखाया जाता है, तो छत पाइपिंग का जो सामान होता है वो कस्टमर के हिसाब से भी होता है और ड्राइंग के हिसाब से भी होता है। तो जो गांव में जो घर बनते हैं वो ज़्यादातर कस्टमर के हिसाब से बनते हैं, यानी कि जो जिसका मकान मालिक है उसके हिसाब से बनता है। तो सबसे पहले हम उनसे पूछते हैं कि रूम कितने हैं और आपको कितने फैन बॉक्स चाहिए। कोई बोलता है कि हमको दो फैन बॉक्स चाहिए, कोई कहता है एक फैन बॉक्स चाहिए, बरामदे में दो चाहिए, तीन चाहिए। ये सब डिपेंड करता है जगह के ऊपर। अगर दस बाई दस का रूम है तो एक फैन बॉक्स आता है, अगर उससे बड़ा रूम है तो दो फैन बॉक्स आता है, कई जगह पे तीन भी फैन बॉक्स आते हैं। रूम के हिसाब से होता है, तो उतने ही हम फैन बॉक्स को गिनते हैं। और कस्टमर से हम ये भी पूछते हैं कि आपको चारों कमरे के चारों तरफ कंसील्ड लाइट चाहिए, तो उस हिसाब से लाइट को काउंटिंग कर लेते हैं, यानी कि चारों कमरों में फैन बॉक्स चाहिए, जितने फैन बॉक्स हैं हम सारे फैन बॉक्स को गिनते हैं और उसको लिखते हैं। और एक रूम में हम आइडिया लगा के चलते हैं कि चारों कोनों में हमारे बैंड आएंगे, तो चार बैंड का हमारा आइडिया एक होता है। तो आप मान के चलिए जो 200 गज का मकान था, यहाँ पे समथिंग 12 से 13 फैन बॉक्स लगेंगे, जिसका सामान आ गया है, ये देख सकते हो। और ये जो आप देख रहे हो कंसील्ड लाइट, ये सिर्फ बाहर की जो छज्जे की लाइट है, यानी कि जो छज्जा निकलता है उसमें लगाने के लिए है। तो ये जितना भी फैन बॉक्स है इसको भरेंगे। और ये गोल कलर की आपने देखी कंसील्ड बॉक्स, चकोर भी आता है, गोल भी आता है, कई तरीके से आता है, मगर साइज के हिसाब से होता है। तो आप इस चीज को समझ गए कि किस तरीके से फैन बॉक्स को नोट करते हैं, यानी कि फैन बॉक्स को गिनेंगे और हमारी जो कंसील्ड लाइट है उसको गिनेंगे। और जो इसमें पाइप लगता है, पाइप मंगाने का क्या आइडिया होता है, आ, मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ। तो आपको ये सामने बंडल दिख रहा है, ये बंडल है 50 पीस का। हर जगह पे अलग-अलग साइजेस में आता है, यानी कि अलग-अलग कंपनी जो है अलग-अलग पीसेस भेजती है बंडल का। तो ये 50 पीस का बंडल है और बंडल एक आता है 25 पीस का भी बंडल आता है।
25 का ज़्यादातर 25 का देखा है, जो कंपनी के अगर प्रोडक्ट लगाते हैं तो उसमें 50 का बंडल, 25 का बंडल इस तरीके से आता है। तो ये 200 गज के मकान में हमारा एक आइडिया होता है कि जो 100 गज का मकान होता है, 100 गज में क्या होता है, 3 रूम हो गए, किचन हो गया, लैट्रिन बाथरूम हो गई, तो उसमें समथिंग हमारे तेईस से 25 पाइप लग जाते हैं, यानी कि एक बंडल हमारा आराम से लग जाता है जो 25 की पैकिंग में आता है। तो इसी के हिसाब से हम अगर 100 गज का मकान बन रहा है तो वहां पे हम एक बंडल पाइप मंगाते हैं, और अगर 200 गज का है तो 2 बंडल पाइप मंगाते हैं। तो ये होता है पाइप मंगाने का तरीका। तो आप देख सकते हो यहाँ पे शटरिंग बन चुकी है और शटरिंग अभी कुछ काम चल रहा है। शटरिंग मीन्स सरिया बंधने का काम हो गया, वो अभी चल रहा है। कुछ दुकानों में आगे की तरफ जो दुकानें हैं उसमें भी सरिया बंध रहा है अभी। तो अब आप देख सकते हो हमारा जो पाइप डालने का जो तरीका होता है, सबसे पहले क्या करते हैं, हम फैन बॉक्स को पूरे में बिछा देते हैं और उसके बाद जो रूम होता है रूम का हम निकालते हैं सेंटर। तो सेंटर के हिसाब से आप देख सकते हो हम इसको मेजर टेप से नाप रहे हैं और नापने के बाद जो सेंटर है सेंटर में हम फैन बॉक्स रख लेंगे। इसी के हिसाब से हम जितने भी रूम्स होते हैं उसमें सबसे पहले फैन बॉक्स को रखते हैं और सेंटर निकालते हैं। सेंटर निकालने के बाद जो आगे का जो प्रोसेस है उसको करते हैं। तो अभी मैं आपको बता था कि जो हमारे पाइपिंग है, यानी कि 100 गज का प्लॉट है तो हम एक बंडल पाइप मंगाते हैं जो होता है 25 का। अगर 200 गज का है तो 50 पीस मंगाते हैं या 2 बंडल मंगाते हैं। और इसमें क्या होता है, अगर हमारे पाइप कुछ बच रहे हैं तो हम वो भी यूज आ जाते हैं कटिंग में। तो अभी आपने देखा फैन बॉक्स के नीचे मैंने पाइप का पीसेस लगाया। तो ये लगाने का एक तरीका होता है। ये यहाँ की जो शटरिंग है कोई पलाई वाली नहीं है कि इसमें हम चूना डाल देंगे बाद में दिखेगा। ये हमको पीस लगाने होते हैं क्योंकि यहाँ पे ऑयल है। अगर हम कोई भी ऐसी चीज डालते हैं जिससे कि हमको निशान मिल जाएगा तो ये सब धुल जाता है तो हमको नहीं मिलता है। तो इस तरीके से हमको पाइप का एक छो, छोटा सा पीस लगाना पड़ता है वहां पे कि बाद में हमको पता चले यहाँ पे फैन बॉक्स है। तो आप देख सकते हो फैन बॉक्स हमने लगा लिया है और ये हम गिरा रहे हैं डाउन। तो पाइपिंग करने का सबसे अच्छा तरीका ये होता है कि हमारा जो रूम होता है, यानी कि एक रूम में 4 दीवारें होती हैं चारों तरफ से। तो कस्टमर की डिमांड होती है कि सर मेरे को बेड के पास भी मोबाइल चार्जिंग का चाहिए, तो एक कोना वो हो गया, सामने एलईडी के लिए भी चाहिए, तो दूसरा ये होगी दूसरी बॉल, और साइड में बल्ब भी चाहिए, दो बल्ब दो बल्ब भी चाहिए। तो इस तरीके से चारों कोनों में कस्टमर कभी मांग लेता है। तो उसी के हिसाब से हम क्या करते हैं कि जो एक रूम होता है, रूम के चारों कोनों पे हम बैंड डाल देते हैं सेंटर में, सेंटर में डालते हैं सेंटर में कि अगर हमारा बल्ब का पॉइंट है तो वो भी आ जाए।
और ऐसा तब करते हैं जब हमको नहीं पता होता है कि कस्टमर की डिमांड क्या है। तो सबसे अच्छा ये होता है कि पाइप को चारों कोनों में डाल दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपकी कटिंग भी बचेगी और दिक्कत बिल्कुल भी नहीं होगी। तो यहाँ पे जो है हमने कस्टमर से पहले पता कर लिया है कि आपको क्या-क्या पॉइंट चाहिए, तो उसी के हिसाब से सिर्फ हमारे तीन बैंड गिर रहे हैं। नहीं तो क्या होता है, ज़्यादा से ज़्यादा एक रूम में चार बैंड गिरते हैं और नहीं गिरते हैं। तो आप देख सकते हो जो हमारे साथ लगे हुए हैं राहुल, राहुल सिंह नेगी, आ, ये भी बैंड खोद रहे हैं और हम यहाँ पे कर रहे हैं पाइपिंग। तो आपने ये चीज़ समझ गए कि पाइप, आ, जो छत की जो पाइपिंग करते हैं उसमें हम पाइप किस हिसाब से मंगाते हैं। पाइप का सौ गज का हिसाब मैंने आपको बता दिया। सौ गज में एक बंडल जो होता है पच्चीस पीस का, उसमें से मुश्किल से बीस या बाईस पीस लगते हैं। आगे जो बचता है वो हमारी कटिंग में काम आ जाता है। और जो बैंड होता है एक रूम में चार बैंड का हम आइडिया लेके चलते हैं, तो उसी के हिसाब से चार रूम हैं तो चार चौक सोलह हो गया। तो हमारा जो पैकेट होता है, पैकेट में जो बैंड का जो पैकेट होता है उसमें समथिंग चौबीस का हिसाब होता है, तो उसी के हिसाब से हम पैकेट लिख देते हैं और सामान हमारा आता है। तो ये देख सकते हो पाइप, बैंड और कंसील्ड, और कुछ नहीं आता। स्लैब पाइपिंग में सिर्फ यही सामान आता है। अगर कंसील्ड बॉक्स डाला है तो हम जितनी लाइटें चाहिए हम पूछ लेते हैं, उसी के हिसाब से सामान मंगाते हैं। और कुछ जगह पे क्या होता है, जो ड्राइंग होती है, ड्राइंग में हमको पहले पॉइंट दिए होते हैं तो हम ड्राइंग के हिसाब से काउंटिंग कर लेते हैं। उसमें ऑलरेडी लिखा होता है इतनी क्वांटिटी में फैन बॉक्स चाहिए, इतने में कंसील्ड चाहिए, तो उसी के हिसाब से सामान आता है। तो उसमें प्रॉब्लम नहीं होती। प्रॉब्लम वहाँ पे लिखने में होती है जहाँ पे कोई भी ड्राइंग्स नहीं होती। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, ये मकान तो ड्राइंग के हिसाब से बना है, मकान की ड्राइंग थी, मगर जो हाउस वायरिंग कर रहे हैं उसकी कोई भी ड्राइंग नहीं थी, तो हमने खुद ही अपने हिसाब से ड्राइंग बनाई है। तो होता क्या है रूम में, यही होता है कि एक होता है मेन स्विच बोर्ड और दो बल्ब के पॉइंट हो गए, और एक हो गया सामने एलईडी टीवी का, ज़्यादा से ज़्यादा बेड के पास हो गया हमारा मोबाइल चार्जिंग के लिए। और कुछ लोग होते हैं कि रूम में पावर का भी लगवाते हैं, हीटर वीटर चलाने के लिए ठंड के टाइम पे। तो स्विच बोर्ड जो हमारा मेन कंट्रोल, जो स्विच बोर्ड होता है उसके नीचे आ जाता है। तो इतने ही पॉइंट होते हैं। अगर हम रूम के चारों कोनों में पॉइंट बैंड को गिरा देते हैं सेंटर के चारों वॉल के, तो हमको ज़्यादा कटिंग करनी नहीं पड़ती, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती, उससे हमारा पाइप भी बचता है और जो हमारा कटिंग में लगने वाला जो टाइम था वो भी बचता है। तो सबसे अच्छा तरीका मैंने आपको बता दिया कि रूम के चारों कोनों में पाइप को डाल दो। बाद में चाहे आप बैंड को यूज करो या मत करो, मगर वो फ्यूचर प्लानिंग भी हो जाती है। तो अभी आप देख सकते हो हम यहाँ पे चारों में नहीं डाल रहे हैं, हमने पहले से ही पता कर लिया कि क्या-क्या आपको चाहिए। ये मैंने वहाँ के लिए बताया जहाँ पे आपको नहीं पता है कि कस्टमर क्या-क्या मांग सकता है। तो सबसे अच्छा है चार बैंड डालो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कुछ भी मांग ले आप दे सकते हो, कटिंग में टाइम बच जाएगा। तो अभी आप देख सकते हो हमने क्या किया, यहाँ पे फैन बॉक्स को लगाया और फैन बॉक्स लगाने के बाद दो दो तीन तीन हमने डाउन को गिरा दिया। किचन में भी फैन बॉक्स लगाया है, बरामदे में तीन फैन बॉक्स हमने लगाए हैं। और अभी जो है हम डाउन के लिए यहाँ पे हम डाउन करेंगे, यानी कि बैंड को गिराएंगे, तो उसके लिए यहाँ पे हम वॉल को कटिंग कर रहे थे, यानी कि छेनी हथौड़ी से काट रहे थे। तो यहाँ पे ये तरीका होता है। और उसके बाद में अगर हमने लाइन जो है लाइन मिलाने का ध्यान रखना होता है, तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे जो है लाइन को मिलाया गया है। ये जो मैं यहाँ पे खुदाई कर रहा हूँ जहाँ पे बैंड डाउन होगा तो इसके नीचे आएगा एमसीबी बॉक्स। यहाँ पे समथिंग चार बैंड ऐसे आने हैं जो हमारे होंगे एमसीबी बॉक्स के, जिनके पाइप के थ्रू जाएगा सर्किट। तो आप देख सकते हो वो वहां से वहां पे एमसीबी बॉक्स है, वहां पे सिर्फ अभी एक पाइप गया है। और ये हमने क्या किया था, जो हमारे चार या पांच, चार या पांच हमारे जो फैन बॉक्स लगे थे उसके साथ सीधे ये लाइन बन के आए। आप यहां से देखो, ये एक फैन बॉक्स में गया यहाँ पे, यानी कि ये इस ये जो पाइप हमने डाला है इसमें हमारे सर्किट चलेंगे। तो इस फैन बॉक्स में भी सप्लाई आ गई। और उसके बाद ये हमारा पहला फैन बॉक्स हो गया, ये हमारा दूसरा फैन बॉक्स हो गया, बरामदे के दोनों फैन बॉक्स हो गए, और ये हमारा हो गया एक फैन बॉक्स, ये हो गया किचन का फैन बॉक्स हो गया, और आप देख सकते हो कोने का फैन बॉक्स हो गया। तो इन सब की क्या है, ये जो बीच में जो पाइप डाली है ये सब लाइन मिलाते हैं। तो लाइन मिला, लाइन को मिलाना बहुत जरूरी होता है जिसमें सर्किट का हिसाब होता है। तो अगर आप आ, मान के चलो कि एक पाइप के अंदर चार सर्किट बहुत ही आराम से आ सकते हैं, तो चार लाइनें आप मिला सकते हो, तो चारों का एक बैंड डाल सकते हो। तो इस तरीके से आप पाइपिंग कर सकते हो। स्लैब पाइपिंग मंगाने का, स्लैब पाइपिंग में सामान मंगाने का यही तरीका है। तो फ्रेंड्स कमेंट करके बताना आपको ये वीडियो कैसा लगा। और ये जो है सामान मंगाने का पार्ट वन वीडियो है, पार्ट टू वीडियो पे भी मैं अभी काम कर रहा हूँ, और पार्ट थ्री वीडियो पे भी आएगा जिसमें वायर किस हिसाब से मंगाते हैं, कटिंग का सामान कैसे मंगाते हैं। तो वो सब आपको देखने के लिए अगर चैनल पर नया हो उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक नया चैनल का लिंक मिलेगा, वो भी आप सब्सक्राइब कर लो कि उस पर भी आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो यहाँ पे हमने पूरी वीडियो शूट नहीं कर पाई थी कि बारिश का टाइम आ गया था।